तो हेलो दोस्तों, मेरे को कई सारे मैसेज आ रहे हैं 22 23 aspirants के कि भैया बताओ कैसे हम लोग जाए AIIMS DELHI, कैसे हम लोग ये कॉलेज जाए वो कॉलेज जाए, ठीक है। हमें चाहिए मोटिवेशन, हमें चाहिए ये, ठीक है। हम लोग मोटिवेट हो चुके हैं, इन्होंने हमने बता दिया है कि ऐसे ऐसे करना है, अब आप बता दो कैसे करना है, ठीक है। देखो पहले ये ध्यान रखना, दो ये सब जो है आते रहेगा कंटेंट आपका कि इसको कैसे टैकल करें, कोई दिक्कतें आ रही है, सब कुछ हमारा धीरे धीरे आपका आएगा, उसका टेंशन मत लो। लेकिन दो चीजें उसके पहले इंपॉर्टेंट है बाईस सौ तेईस वालों के लिए। पहली चीज कि ये आपके लाइफ के दो साल है, ये आपका लाइफ नहीं है। मतलब ऐसा नहीं है कि आप एक एग्जाम के पीछे इतना पागल हो जाओ कि आप सारे सोशल रिलेशन कट कर दो। देखो आपको पढ़ना है, दबा के पढ़ना है, क्योंकि पढ़ना पड़ेगा एग्जाम के क्रैक करने के लिए। लेकिन ये एग्जाम है प्लस साइड बाय साइड आप अपना दिमाग फ्रेश करते रहिए, अपने घर वालों से बात करते। कई लोग इतना आइसोलेट हो जाते हैं कि बाद में दिक्कत होता है, ठीक है। तो ये ये चीज ध्यान रखना कि आइसोलेट हो जाओ, ठीक है, करना है पढ़ाई जब करना है, लेकिन जब आपका मन करे कि भाई ये भी चीज करनी है, तो ऐसा नहीं है कि आप दो साल पूरे इतना फ्रस्ट्रेट हो जाओ कि जब कॉलेज में आओ तो कुछ ही ना कर पाओ, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना कि आपको फ्रस्ट्रेट नहीं होना है, पढ़ना है, ठीक है, दबा के पढ़ना है। लेकिन ऐसा भी नहीं कि किसी से इन्फ्लुएंस हो गए, इसने बोल दिया भी हमने बारह घंटे पढ़े, इसका मार्क्स आए, मतलब मैं भी बारह घंटे पढ़ूंगा, मैं भी चौदह घंटे पढ़ूंगा, मैं भी सोलह घंटे पढ़ूंगा, ये सब नहीं है, ठीक है, ये सब नहीं है। खुद का देखो क्या सेट आपके लिए रहता है। सेकेंड चीज आता है स्ट्रेटेजी के ऊपर। देखो यार, अगर स्ट्रेटेजी को वाइजली यूज करना सीखो, ठीक है। किसी ने बोल दिया कि भाई आपको एनसीईआरटी के इस पेज का ही पढ़ना है, बाकी चैप्टर नहीं पढ़ना, तो खुद का दिमाग लगाना है कि भाई बाकी देखो, एनालाइज करो क्या पीवाईक्यू से बाकी से क्वेश्चन आया है, आया है, मतलब सामने वाला क्या कर रहा है, सामने वाला गलत बोल रहा है, तो आपको वो चीज फॉलो नहीं करनी है, ठीक है। आप जरूर हेल्प लो, अपने मेंटर्स हो गए, कॉलेज टीचर हो गए, आपके कोई भी, आप देखते हो कोई वीडियो देखते हो, किसी टीचर से पूछते हो, तो उन सबसे सुनो, सुनना अच्छा है, लेकिन फॉलो करना ही नहीं करना वो आपके ऊपर है, ठीक है। उसके लिए क्या करना है, उसके लिए आपको ये करना है कि दिमाग लगाओ कि हाँ मेरा जो पाथ है, अगर उसमें मैं ये चीज लाता हूँ, एक्स्ट्रा ऐड करता हूँ, इसको फॉलो करता हूँ, तो क्या मेरा स्कोर इंप्रूव होगा, क्या मैं बेहतर बन पाऊंगा, वो चीज खुद से पूछो, तब आपका स्कोर जो है सच में इंप्रूव होगा, ठीक है। ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है, पहला चीज। और सेकेंड चीज जो है, ये आपके लाइफ के इंपॉर्टेंट दो साल है, तो इनमें आपको ज्यादा स्ट्रेस भी नहीं लेना है, आराम से निकालना है। तो इतना प्रेशर बनाते बच्चे लास्ट तक आके पूरा खत्म हो जाते हैं, ठीक है। मतलब उनका पूरा जो जोश है वो एग्जाम क्रैक करने के बाद खत्म हो जाता है, ये चीज नहीं करने देनी, ठीक है। ये जोश रहना चाहिए, आप एग्जाम है, लाइफ का पार्ट है, एग्जाम को आराम से पढ़िए, मेहनत कीजिए, ठीक है। चलो बाय बाय।